dosto, इस video में आज हम बात करेंगे ग्रीन एफडी के बारे में कि क्या है ग्रीन एफडी और आपका फ़ायदा ग्रीन एफडी कराने में है या साधारण एफडी कराने में। तो आइए जानते हैं। dosto, सुरक्षित निवेश का जिक्र आते ही सभी के मन में सबसे पहला ख्याल फिक्स्ड डिपॉजिट यानी एफडी का ही आता है। एफडी में फिक्स टाइम जैसे 1, 2 या 5 साल के लिए पैसा लगाने पर गारंटेड रिटर्न मिलता है। एफडी के बारे में लगभग सभी लोग जानते हैं, लेकिन क्या आपने ग्रीन टर्म डिपॉजिट या ग्रीन एफडी के बारे में सुना है? ये क्या है और कैसे रेगुलर एफडी से अलग है? क्या ग्रीन और नॉर्मल एफडी के इंटरेस्ट रेट में कोई अंतर है? तो आइए जानते हैं ये सारी बातें। क्या है ग्रीन एफडी? ग्रीन एफडी को एनवायरमेंटली फ्रेंडली फिक्स्ड डिपॉजिट यानी पर्यावरण अनुकूल फिक्स्ड डिपॉजिट भी कहते हैं। इस स्कीम से जुटाए गए पैसों को पर्यावरण को फायदा पहुंचाने वाले प्रोजेक्ट्स में लगाया जाता है, जैसे solar power, wind farms, waste management और एनर्जी एफिशिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर से जुड़े प्रोजेक्ट्स। अब ये समझते हैं कि ग्रीन एफडी रेगुलर एफडी से कैसे अलग है। ग्रीन एफडी में नॉर्मल बैंक एफडी की तरह ही ग्राहकों को तय समय के लिए गारंटेड रिटर्न मिलता है। अंतर बस फंड लोकेशन में है। ग्रीन एफडी स्कीम से बैंक जो पैसे जुटाते हैं उसका इस्तेमाल इको फ्रेंडली प्रोजेक्ट्स की फंडिंग में किया जाता है, जबकि नॉर्मल डिपॉजिट से आए पैसों को किसी खास प्रोजेक्ट के लिए आवंटित नहीं किया जाता। ये पैसा कॉमन पूल में जाता है, जिसका इस्तेमाल business, home, auto, personal loan देने जैसे कई कामों में होता है। बाकी चीज़ों में दोनों एफडी करीब करीब एक जैसी ही हैं। मैच्योरिटी पर पैसे निकालने या रिन्यूअल जैसे ऑप्शन दोनों ही एफडी में मिलते हैं। ग्रीन एफडी में भी ओवरड्राफ्ट की सुविधा है। ब्याज का भुगतान मासिक, तिमाही, सालाना या मैच्योरिटी किसी भी तरह से लिया जा सकता है। ग्रीन फिक्स्ड डिपॉजिट को जनरल पब्लिक या resident Indian, senior citizens, non individual, non resident Indian यानी एनआरआई और हाई नेट वर्थ इंडिविजुअल यानी एचएनआई खुलवा सकते हैं। रेगुलर एफडी और ग्रीन एफडी में अंतर। अब जानते हैं कि रेगुलर और ग्रीन एफडी के इंटरेस्ट रेट में क्या अंतर है। ग्रीन फिक्स्ड डिपॉजिट की ब्याज दरें रेगुलर एफडी से ज़्यादा भी हो सकती हैं और नहीं भी, क्योंकि ये बैंकों की ओर से तय पॉलिसी पर डिपेंड करता है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी एसबीआई, बैंक ऑफ बड़ौदा HDFC bank, AU small finance bank समेत कुछ बैंक ग्रीन एफडी ऑफर करते हैं। ब्याज दरों में कितना अंतर है, इसे समझने के लिए एक ग्रीन एफडी और रेगुलर एफडी की ब्याज दरों पर नज़र डालते हैं। SBI general public को 7 दिन से लेकर 10 साल तक की रेगुलर एफडी पर 3 से 7% तक का ब्याज दे रहा है। वहीं 400 दिन की स्पेशल एफडी पर 7.1% की ब्याज दे रहा है। अगर ग्रीन डिपॉजिट की बात करें तो इसमें 1111 और 1777 दिनों की एफडी पर 6.65%, जबकि 2222 दिनों की ग्रीन एफडी पर 6.4% का ब्याज मिलता है। आइए ब्याज दरों को थोड़ा और गहराई से परखते हैं। 1111 दिन की ग्रीन एफडी साल में कन्वर्ट करें तो 3 साल से ऊपर की ग्रीन एफडी पर 6.65% का ब्याज है, जबकि 3 साल से लेकर 5 साल से कम की नॉर्मल एफडी पर 6.50% का ब्याज है। यहाँ ग्रीन एफडी पर ब्याज ज़्यादा है। वहीं 2222 दिनों की यानी 6 साल से ऊपर की ग्रीन एफडी पर 6.40%, जबकि नॉर्मल एफडी की बात करें तो 5 साल से 10 साल तक की एफडी में 6.50% की ब्याज दर है। इसमें नॉर्मल एफडी बाजी मार रही है। बैंक ऑफ बड़ौदा की ग्रीन डिपॉजिट के ब्याज दरों पर नज़र डालें तो 1 साल और 1.5 साल की ग्रीन एफडी पर 6.75%, 777 दिनों यानी 2 साल से ज़्यादा की एफडी पर 7.15% और 1111 दिन और 1717 दिन व 2201 दिन, इसे अगर साल में कन्वर्ट करें तो 6 साल से ऊपर की एफडी पर 6.40% की ब्याज दर मिलती है। बैंक ऑफ बड़ौदा की रेगुलर एफडी की बात करें तो यहाँ 1 से 2 साल की एफडी पर 6.85%, जबकि 2 साल से ज़्यादा और 3 साल से कम की एफडी पर 7.25 का ब्याज है। वहीं 3 साल से ऊपर और 10 साल तक की एफडी पर 6.50% का ब्याज है। अलग अलग बैंकों की ग्रीन और रेगुलर एफडी के ब्याज दर में कितना अंतर आ रहा है, इसे आप बैंक की वेबसाइट पर भी जाकर चेक कर सकते हैं। आपके टेन्योर के हिसाब से ग्रीन एफडी और नॉर्मल एफडी में जहां आपको ज़्यादा ब्याज मिल रहा है उसे चुन सकते हैं। मौजूदा समय में शॉर्ट से मीडियम टर्म यानी 1 से 3 साल की रेगुलर एफडी पर बैंक ज़्यादा ब्याज दे रहे हैं। सीनियर सिटीजन को जनरल पब्लिक के मुकाबले 0.50% तक ज़्यादा ब्याज मिलता है। ऐसे में कम रिस्क के साथ छोटी अवधि में अच्छे रिटर्न के लिए आप एफडी चुन सकते हैं। तो दोस्तों, ये जानकारी थी ग्रीन एफडी के बारे में और ग्रीन एफडी और साधारण एफडी की रेट ऑफ इंटरेस्ट के बारे में। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद।